दिसंबर के दूसरे सप्ताह तक जलस्तर बढ़ने की उम्मीद है, जिससे नदी के किनारे के गांवों को सतर्क रहने को कहा गया है। जलस्तर बढ़ने से किसान जलमग्न क्षेत्र के कई खेतों में बाढ़ की आशंका व्यक्त कर रहे हैं। पवनी तालुका के गोसेखुर्द में राष्ट्रीय परियोजना पर काम लगभग पूरा हो गया है।
विदर्भ सिंचाई विकास निगम की पिछले सप्ताह हुई बैठक में पूरी क्षमता से सिंचाई के लिए परियोजना का जलस्तर बढ़ाने का निर्णय लिया गया। इसके परिणाम स्वरूप नवंबर के दूसरे सप्ताह तक जलस्तर 245 मीटर और दिसंबर के दूसरे सप्ताह तक 245.50 मीटर तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। बांध का जलस्तर 245.50 मीटर बढ़ने के बाद अनुमान लगाया जाएगा कि क्षेत्र में कितना बैक वाटर बहता है। परियोजना में जल संग्रहण बढ़ने से किसानों की चिंता और बढ़ गई है। इस परियोजना ने भंडारा जिले के 104 गांवों को प्रभावित किया है। कुल मिलाकर 34 और आंशिक रूप से 70 गांव। 34 गांवों में 70 फीसदी कृषि भूमि और 70 गांवों में 50 से 60 फीसदी की कृषि भूमि प्रभावित हुई है। अब तक जलस्तर दो से दावड़ीपार में जलस्तर के पत्थर को पार कर बैंक वाटर के रूप में खेत में प्रवेश कर चुका है। अगर जलस्तर बढ़ता है तो कई तरह की समस्याएं पैदा हो सकती हैं। जलापूर्ति योजना की ओर जाने वाली सड़कें कब्रिस्तान की सड़कों पर होगा पानी। वर्तमान में कई खेतों में पानी भर गया है और बिजली के खंभे 10 फीट पानी में डूब गए हैं। रोहिता पानी के नीचे जाने से भी डरता है। इन समस्याओं के समाधान से पहले ही परियोजना का जलस्तर बढ़ रहा है, जिससे क्षेत्र के किसान चिंतित है। कई बंजर कृषि भूमि में भी बाढ़ आएगी और किसानों को भारी नुकसान होगा। सरकार यह उस अनाज को नष्ट कर रहा है जो बहुतों को मिला है। इस संबंध में जिलाधिकारी को बयान देने के बाद प्रशासन पिछले दो दिनों से जांच कर रहा है। गोस परियोजना का जलस्तर बढ़ रहा है, लेकिन अभी भी कई किसानों की जमीन का अधिग्रहण नहीं किया गया है, इसलिए पानी खेतों में रिस रहा है। गलत सर्वे के चलते जलस्तर बढ़ने से कई खेत जलमग्न हो गए हैं। किसानों को उचित मुआवजा दिया जाए। मीटर के ठीक नीचे होने के कारण जलमग्न क्षेत्र में पानी का स्तर दो मीटर था। कुछ साल पहले पानी के भीतर चले गए हैं। जल स्तर का सर्वेक्षण करके अधिकांश कृषि भूमि का भी अधिग्रहण किया गया था, लेकिन अब तो होना ही है तो कुछ किसान निर्धारित स्तर से 30 फीट ऊपर पानी दावडीपार गांव के पास जलस्तर के लिए पत्थर रखे गए। वर्तमान जलस्तर के कारण हाल ही में इस चट्टान से 30 लाख पानी आया है। यदि जल स्तर दो मीटर तक बढ़ जाता है तो और भी सांसें पानी के नीचे आ जाएंगी। कुछ किसानों का कहना है कि पानी के स्तर पर खान का सर्वे गलत है, इसलिए जल स्तर का पुनः सर्वेक्षण और संपादन करने की मांग की जा रही है। वह संपादित खेत में खेती भी कर रहा था। अब जब जल स्तर बढ़ रहा है तो यह पूरा खेत पानी के नीचे जा रहा है। इससे किसानों को भारी नुकसान होगा। पवनी से INBCN NEWS के लिए प्रदीप गाडगे की रिपोर्ट।